I hope you are all doing well. I have the best wishes to all of you for your cbseboard exams of 10th class. आज हम टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं इंग्लिश लैंग्वेज का, जो आपका 27 को एग्ज़ाम है। तो इसमें कुछ जो मेन मेन चीज़ें हैं जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ, वो मैं बताना चाहता हूँ आपको, ठीक है। तो आपका जो, अ, रीडिंग वाला पोर्शन है, जो आपका पैराग्राफ है, तो वो आपको कैसे अप्रोच करना है। आपको पता है कि आपको उसकी हिंदी निकालनी है, फिर आपको क्वेश्चन आंसर करने हैं, बट आपको अप्रोच कैसे करना है। तो फर्स्टली हम इस पैराग्राफ को नहीं पढ़ेंगे, हम इससे पहले इनके क्वेश्चंस को पढ़ेंगे, जो हमें क्वेश्चंस दिख, दिख रहे हैं हमें। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन क्या पढ़ेंगे, हम क्वेश्चन स्टार्टिंग में क्यों पढ़ेंगे, ताकि हमें पता चल जाए पैराग्राफ पढ़ते टाइम पर कि हमें पैराग्राफ में क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ को नोट करके रखना है, जिससे हमें, हमें हमारे आंसर मिल जाए, ठीक है। अगर आप पैराग्राफ पहले पढ़ लोगे फिर क्वेश्चन आंसर पे जाओगे तो चीज़ें भूल जाओगे, कुछ चीज़ें मिस्टेक हो जाएंगी, पूरे पैराग्राफ पर ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। बट आपके पास टाइम कम है या आपको और चीज़ें करनी है, तो आप पहले क्वेश्चन को पढ़ लो, देन उसके बेसिस पर आप पैराग्राफ पढ़ो, और पैराग्राफ की वर्ड टू वर्ड हिंदी निकालनी है। कुछ नहीं आता तो उसको छोड़ दो, लेकिन वर्ड टू वर्ड हिंदी निकालने की कोशिश करो। तो पहला हमारा क्वेश्चन क्या है, according to modern science what does laughter do for one's body and mind. पहला ही क्वेश्चन है कि मॉडर्न साइंस के अकॉर्डिंग लॉटर जो हंसना होता है तेज़ तेज़, वो उससे हमारे शरीर और दिमाग पर क्या फ़र्क पड़ता है, तो हमें इसको ध्यान रखना है। फिर एक आपका रीराइट आ गया आपको कि रीराइट आपको करना है, एक फ्रेसिस के बदले आपको कुछ और वर्ड लेके आना है। When they saw the chain reaction of helping others out they realised the kindness is likely to spread to and affect others. मतलब जो काइंडनेस है, दयालु, दयालुता है, वो सब लोगों में फैलानी है, है ना, ताकि सब लोग दयालुता करने लगें। तो इसके, इसके लिए क्या वर्ड होना चाहिए वो हम पढ़ते हैं आगे। What is the writer try to convey in the following line, laughter is an invigorating tonic. तो लॉटर क्या है, किस टाइप की टॉनिक है, इसके बारे में हम पढ़ते हैं यहाँ पे, वो क्या कहना चाह रहा है, इस, इस लाइन का मतलब क्या है। फिर what is the physical impact of strong laughter on a human beings organ, organ पे हंसी का क्या फ़र्क पड़ता है। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है कि how can a person boost their mood and make themselves relaxed and happy, कि एक कोई भी पर्सन है वो अपने मूड को कैसे बूस्ट कर सकता है और कैसे रिलैक्स और हैप्पी रह सकता है। And the last one question is कौन से दो टाइप के ह्यूमर हैं उनको यहाँ पे इफेक्ट करना है, यहाँ वो किस तरह से एक पर्सन को इफेक्ट करते हैं यहाँ पे पढ़ना है हमें, ठीक है। तो अब हम पैराग्राफ पढ़ना स्टार्ट कर देते हैं। तो फर्स्ट से बिल्कुल जैसा, अ, बिल्कुल ओरिजिनली हम लोग पढ़ेंगे, कुछ भी फेक नहीं कि हाँ पहले से मीनिंग हमें आती है, क्योंकि ऐसा है नहीं कि आपको सारी वर्ड मीनिंग आती हो, नहीं, ऐसा कुछ नहीं हो सकता। आपको पैराग्राफ में ऐसे वर्ड मीनिंग मिलेंगे जो आपको नहीं पता होंगे, आपको उनको देख के आगे बढ़ना है। तो हम बिल-, बिल्कुल बेसिक तरीके से पढ़ते हैं। फर्स्ट लाइन जैसे आपको लिखी है, when was the last time you laughed a hearty side splitting belly laugh that sent you reeling out of control. कभी आप ऐसा लास्ट टाइम क्या था जब आपने बड़े ठहाके लगा के आप हंसे थे, पेट पे हाथ रख रख के हंसे थे, ऐसा लास्ट टाइम कब हुआ था जब आप आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं हंसते टाइम पर।
सेकंड लाइन में क्या दिया है, modern science confirm that this kind of laughter, देखो हमें मिल रहा मॉडर्न साइंस, यहाँ पे मिल रहा हमारा आंसर। इस टॉपिक को ध्यान से पढ़ना है। Modern science confirm that this kind of laughter is not only enjoyable but also health promoting. इस टाइप की हँसी ना ही केवल एंजॉय करने वाली होती है बट हेल्थ को भी प्रमोट करती है, ठीक है। Laughter is an invigorating tonic, ये एक और आंसर हमें मिल गया। क्या है, जो हँसी है वो इनविगोरेटिंग टॉनिक है, जो हमारी जो मूड की ब्राइटनेस है, मतलब मूड के जो एंग्जाइटी वाला पार्ट है उसको बूस्टअप करती है, ठीक है। जो धीरे धीरे, अ, gentle releasing us from tensions and social constant, जो हमें समाज से दिक्कत होती है या टेंशन्स होती हैं, जो प्रॉब्लम्स होती है, उनको दूर करती है हंसने से। तो मॉडर्न साइंस के अकॉर्डिंग ये था, ठीक है। और इसलिए लॉटर को एक इनविगोरेटिंग टॉनिक कहते हैं क्योंकि वो हमारे मूड को बढ़ा देती है, ठीक है। तो, तो तीन आंसर, दो आंसर हो गए हमारे। If you hate to workout, अगर आपको वर्कआउट करना पसंद नहीं है तो लॉटर जो हंसना है वो एक इनर जॉगिंग है, हमारी बॉडी के अंदर जॉगिंग करती है वो। मतलब जैसे हम जॉगिंग करते हैं तो हमारे जो हार्ट बीट है सब चीज़ें बढ़ती हैं, तो लॉटर से भी हमारी, हंसने से भी हमारी, अ, हार्ट बीट बढ़ती है। Robust laugh give the muscles of your face, जब हम बहुत तेज़ तेज़ हँसते हैं तो हमारे जो मसल्स होती हैं वो टेंसन्ड होती हैं और फेस की मसल्स फूलती हैं। Shoulder, diaphragm and abdomen a good workout, shoulder के जो पार्ट होते हैं और जो हमारा एब्डोमेन वाला एप्स वाला पार्ट होता है उसके लिए भी काफ़ी अच्छा वर्कआउट होता है एक तरह का। The heart rate and blood pressure temporarily rise, जो इस पर इन इस वाले पार्ट में हमें इतना खास ध्यान नहीं देना क्योंकि इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन नहीं है। एक ये फंक्शन वाला है कि बॉडी में फंक्शन क्या क्या काम करता है, तो बॉडी वाला हमें ध्यान रखना है। कौन सा? द हार्ट रेट वाला। The heart rate and blood pressure temporarily rise, जो हमारा हार्ट रेट है और ब्लड प्रेशर है वो धीरे धीरे बढ़ने लगता है, क्योंकि कई लोग का आगे जाते धीरे धीरे ब्लड प्रेशर डाउन हो जाता है। हार्ट रेट बहुत ज़्यादा, जितनी जल्दी हम बड़ी उम्र पर जाते हैं बुढ़ापे पे तो सेवेंटी सिक्सटी हमारा हार्ट रेट आ जाता है बीट पर मिनट, तो वो हमारा बढ़ने लगता है, ठीक है। Breathing becomes faster and deeper and oxygen surge through the your blood stream. अब इससे क्या होता है, जब हम हँसते हैं तो हम लंबी लंबी सांस लेते हैं जिससे ऑक्सीजन बॉडी के हर पार्ट में पहुं-, पहुंचती है और ब्लड के ब्लड में पहुंचती है ऑक्सीजन अच्छे से, जिससे हमारा सर्कुलेशन सही होता है। Sometimes your muscles go limp and your blood pressure may fall temporary. देखो ये वाला लाइन हमारे ज़्यादा इतना ध्यान नहीं देना क्योंकि इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। तो sometimes your muscles go limp, कभी कभी मसल्स में प्रॉब्लम हो जाती है जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर डाउन हो जाता है और आपको एक यूफोरिया टाइप की भी, अ, फील हो सकता है। A good laugh can burn up many calories per hour as brisk walking. अगर आप पैदल चलते हो ना तो पैदल चलने से ज़्यादा भी लगभग लगभग जो आप एक घंटा पैदल चलते हो इससे ज़्यादा लगभग कैलोरी बर्न करती है एक हंसना। तो हंसना एक काफ़ी अच्छी एक्सरसाइज हो सकती है। सैडली भी, सैडली अवर कल्चर, देखो इसमें भी अब यहाँ पे ध्यान देना है ह्यूमर, ह्यूमर की बात हो रही है यहाँ पे। तो ह्यूमर अभी हमने पढ़ा था कौन से दो टाइप के ह्यूमर है, तो यहाँ पे ह्यूमर देखते हैं हम। Sadly we culture, our culture seems to inhibit humour. कई टाइप के कल्चर, अ, हमारे जो संस्कृति है यहाँ पे कुछ टाइप के ह्यूमर होते हैं। तो क्या है, sometimes we repress our good humour. कभी कभी अपने अच्छे ह्यूमर दिखाते हैं और कभी कभी ख़राब ह्यूमर दिखाते हैं, because we are afraid that, और हम लोग ना अपने ह्यूमर को दबा लेते हैं। रिप्रेस मतलब यहाँ पे क्या है, दबाना। हम अपने ह्यूमर को दबा लेते हैं, हमें हंसना है लेकिन हम लोग हँसते नहीं हैं। क्यों? क्योंकि हम लोग को लोग, हम लोगों को लगता है कि दुनिया में बेवकूफ़ समझेगी। तो वहाँ पे यहाँ पे वो लाइन दी गई है कि हम लोग अपने ह्यूमर को रिप्रेस कर लेते हैं, अच्छे ह्यूमर को। क्यों? क्योंकि दुनिया में बेवकूफ़ समझेगी अगर हम बिन फालतू हंसेंगे। But we need to cultivate a better sense of humour and not care about others. तो हमें अपने क्या करना है, हमें अपने आप की अपनी सोच को बदलना है और अपने आप को कल्टीवेट करना है, और दुनिया के, दुनिया क्या कह रही है उससे मतलब नहीं है, दुनिया पहले अपने ऊपर ध्यान देना है। To let our sense of humour live, live and to seek out things that make, make us laugh. तो ये कैसा आपका पॉजिटिव सेंस ऑफ ह्यूमर हो गया। ये किस टाइप का ह्यूमर है, पॉजिटिव है, ठीक है। Focus on yourself rather than others, अपने पे फोकस करना है दूसरे के अलावा, अलावा, ठीक है। If you, if you can allow yourself the inevitable mistakes that can, ये इतना ध्यान नहीं देना क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन नहीं है। A stressful situation can sometimes be transformed into a bit of fun if you can see the humor in it. तो कभी-कभी स्ट्रेसफुल सिचुएशन होती है वो भी ठीक लगने लगती है जब उसके अंदर एक पॉजिटिव ह्यूमर होता है, मतलब हम एक हंस रहे हैं लेकिन अच्छे वे में हंस रहे हैं, ठीक है। और नेगेटिव ह्यूमर कहाँ है इसमें, make sure that the people around you are fun to be with. तो आप जिस तरह से आप हंस रहे हो, आपको ये भी याद रखना है, आपको वो काम करना है कि आपके आसपास भी लोग हंसें, ठीक है। Certain people make you feel relaxed and happy. कुछ लोग ऐसे होते हैं जो आपको रिलैक्स फील कराते हैं, खुश रखते हैं, ठीक है। तो उन लोगों के साथ आपको क्या करना है, spend more time with people who boost your mind. उन लोगों के साथ टाइम थोड़ा ज़्यादा स्पेंड करिए जो आपके माइंड को, मूड को बूस्ट करते हैं, ना कि ऐसे कि नेगेटिविटी ज़्यादा फिल कर दे दिमाग में। It can also trigger different thought that affect mood, sadness, happy and anger. And if you can't smile fake it. अगर आप नहीं हंस पा रहे हो तो थोड़ी फेक स्माइल लो, लेकिन करो, ठीक है। मसल्स को टेंशन अप करती है, ठीक है। और not all humour is positive and healthy. Her type का ह्यूमर, हर टाइप का ह्यूमर पॉजिटिव और हेल्दी नहीं होता है। अब इसमें क्या है, जैसे आप स्कॉन सार्काज्म कर रहे हो, किसी को चिढ़ा रहे हो या किसी का नाम रख रहे हो, नाम रख के हंसा रहे हो, तो वो तो आपको तो हंसा रहा है, लेकिन सामने वाले को वो सामने, क्योंकि हर इंसान लगभग सेंसिटिव है, तो सामने वाले इंसान को थोड़ा सेंसिटिविटी फील हो रही है, उसको दुख हो रहा है। तो ये आपका जो ह्यूमर हुआ ये नेगेटिव ह्यूमर होगा। तो हमारा लास्ट क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। दो टाइप की ह्यूमर हो गई, एक नेगेटिव पॉजिटिव, ठीक है। Humour can be powerful medicine and laughter can be contagious. तो यहाँ पे देखो कि आपको क्या मिला, ह्यूम, जो ह्यूमर है वो एक पावरफुल मेडिसिन हो सकती है और laughter can be contagious. Laughter contagious मतलब हम इसको सब चीज़ में फैलाते हैं। तो हमारा फर्स्ट एक क्वेश्चन था, हमारा जो फर्स्ट और सेकंड का आई थिंक क्वेश्चन था, इसमें बोलता लाइकली टू स्प्रेड वाला करके था लाइन, तो वहाँ पे कॉन्टेजियस ये आ सकता है, ठीक है। The only side effect is pleasure.
तो अब हम क्वेश्चन करें। According to modern science what does laughter do for one's body and mind? कि वही मॉडर्न साइंस के अकॉर्डिंग क्या है, बॉडी, जो हंसी से एक किसी के दिमाग और मन पे क्या फ़र्क पड़ता है, हमें पता है दिमाग पे क्या फ़र्क पड़ता है, उसका जो दिमाग है वो बूस्टअप होता है, अपनी लैंग्वेज में बना के लिखना है इसको। और बॉडी में क्या होता है, जो हमारा नॉर्मल जो बॉडी होती है, हमारी मसल्स टेंस अप होती हैं, ये सब हमें लिखना है इसमें, ठीक है। तो फिर सेकंड क्वेश्चन आ गया, when they saw the chain reaction of helping others out they realise the kindness is. तो जैसे हमें हंसी को सब में फैलाना है, वैसे काइंडनेस को सब में फैलाना है। तो इस पूरे का मतलब क्या हुआ, contagious, likely to spread to and affect others, ठीक है। थर्ड क्या है, laughter is an invigorating tonic. तो लॉटर एक इनविगोरेटिंग टॉनिक है, ये कहाँ पे लिखा हुआ है, देखो यहाँ पे, laughter is an invigorating tonic that heightens and brightens the mood, जो हमारे मूड को जो ब्राइटेंस करती है, ठीक है। और हमारे जो टेंशन्स होती है बॉडी, जो हमारे, जो हमारे दिमाग में स्ट्रेस भरा होता है वो धीरे धीरे ख़त्म कर देती है। Next, what is the physical impact of strong laughter of an human being organ. जब हम बहुत तेज हंसते हैं तो उसका फिजिकल इंपैक्ट क्या पड़ता है, हार्ट बीट बढ़ती है हमारी, ब्लड प्रेशर बढ़ता है, डीपली हम सांस लेते हैं, ऑक्सीजन बॉडी के हर पार्ट में जाती है, बस। How can a person boost their mood and make themselves relax and happy. इंसान अपने आप को, अपने दिमाग को कैसे अपना बूस्ट कर सकता है, वो उन लोगों के साथ रहे जो उसको रिलैक्स फील करवाते हैं और जो लोग हंसते हैं थोड़ा सा, ठीक है, जो हैप्पी लोग हैं उनके साथ रहे, पॉजिटिव इम्पैक्ट हमारे ऊपर आए। दो टाइप की ह्यूमर कौन से हैं इसमें बोल दिया, दो टाइप की, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव। पॉजिटिव जो हमें स्प्रेड करना चाहिए और नेगेटिव हमें सार्काज्म और ये सब चीज़ें नहीं फैलानी चाहिए। तो हमारा ये हो गया। अब हम नेक्स्ट वीडियो लेके आ रहे हैं इसमें फटाफट, और इसी तरह से आपको दूसरा पैराग्राफ करना है, उसमें आपको सेम चीज़ सेम प्रोसेस उसमें फॉलो करना है आपको, ठीक है। अब हम इसमें नेक्स्ट वीडियो किस चीज़ की लेके आ रहे हैं, जो आपका जो लिटरेचर के जो क्वेश्चन आंसर्स हैं तो आपको कैसे करने हैं। 20 नंबर के क्वेश्चन आंसर्स हैं तो आपको वो क्या करना पड़ेगा, आपको स्टोरी पढ़नी पड़ेगी। आई, आई होप आप लोग, कुछ लोगों ने स्टोरी पढ़ ली होगी और कुछ लोगों ने बेचारे बच्चों ने नहीं कर पढ़ पाई होगी, तो उन सब की कहानी फटाफट फटाफट हम दो दो मिनट तीन तीन मिनट में सारी कहानी ख़त्म कर देंगे। वो कहानी अगर आपके दिमाग में रहेगी तो आपके पास क्वेश्चन आ गया, आप उसको बना के लिख सकते हो। बना के लिखोगे नंबर अच्छे खासे मिलते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता, क्योंकि जो एग्जामिनर होता है, जो चेक होता है ना, वो जो चेक करता है आपकी कॉपी, तो वो आंसर उसको रटे नहीं होते हैं, वो बना के लिखते हो आप, ठीक अच्छा खासा नंबर देता है। तो वही वीडियो में लेके आ रहे हैं, तो अपना पढ़ते रहिए और सबको बेस्ट ऑफ लक आपके एग्ज़ाम के लिए। Thank you so much.